आज मैं सुमित्रानंदन पंत जी के वे आँखें का शेष भाग पर चर्चा करूंगी। तो आइए नौवां पद हम देखते हैं। खैर पैर की जूती जोरू ना सही एक दूसरी आती, पर जवान लड़के की शुद्ध कर सांप लौटते फटती छाती। इस पद में किसान कहते हैं कि पत्नी मरने से उतना कष्ट नहीं हुआ था, वह तो पैर की जूती के समान तुच्छ होती है। मनुष्य चाहे तो एक जूती के फटने पर दूसरी जूती बदल लेता है, इसलिए किसान दूसरी पत्नी भी ला सकता था, परंतु उनके जवान बेटे की हत्या हो जाने की याद आती है तो उनकी छाती पर सांप लौटने लगता है। वेदना के मारे उनकी छाती विदीर्ण हो जाती है। अतः वे जवान पुत्र की हत्या बचा नहीं सका तो दूसरी पर दूसरी पत्नी लाने की हिम्मत कैसे करे। इस पद में कवि पत्नी से पुत्र के से अधिक महत्व दिए हैं। इसमें अनुप्रास अलंकार, ग्रामीण भाषा और मुहावरे का प्रयोग किया गया है। अब हम आते हैं दसवां पद में। पिछले सुख की स्मृति आंखों में क्षण भर एक चमक है लाती, तुरंत शून्य में गर्वा चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती। किसान अपने बीते हुए दिन को याद करते हैं तो उसे क्षण भर के लिए सुख और आनंद मिलता है। उसकी आंखों में चमक भर जाती है। उसे अपने खेत, गाय, पुत्र, पत्नी, बिटिया, पुत्र, वधू की कल्पना सुख देने लगती है, किंतु जब उसकी कल्पना धीरे धीरे गहरे चिंतन में उतरती है तो उनकी आंखें शून्य हो जाती है। उसे एक एक करके सबको नष्ट होने की याद आती है तो वे सब याद उसके लिए दुखदाई बन जाती है। किसान का जीवन ऐसा दुखमय है कि यथार्थ जीवन में तो दुख मिलता ही है, कल्पना में भी दुख मिलता है। इसमें उपमा अलंकार और लघु शब्दों का प्रयोग किया गया है।
पंत जी ने वे आँखें कविता में स्वतंत्रता पूर्व के भारतीय किसान की मार्मिक दशा का चित्रण करना चाहते हैं। उनकी आँखों में सदा निराशा, दुख, हीनता, त्रास, पीड़ा, भ्रम, संशय तथा आतंक का अंधेरा छाया रहता है। उनकी हरी भरी खेती को महाजन की शोषण की व्यवस्था द्वारा लील लिया जाता है। उन पर निर्मम अत्याचारों किए जाते हैं। उनकी खेती को उनसे बेदखल कर उन पर हिंसक हमले किए जाते हैं। महाजनों के दरिंदगी से उनके पुत्रादि प्रियजनों को जान से मार डालते थे। सूदखोरों महाजन अपना ऋण और ब्याज चुकाता करने के लिए क्रूर से क्रूर, अमानवीय अमानवीय से अमानवीय कर्म किया करते थे। दुर्भाग्य भी उन पर सवार रहता था। उनके देखते देखते उनकी भरी पूरी गृहस्थी उजड़ जाती थी। किसान अपने घर की इज़्ज़त की रक्षा नहीं कर सकता था। उसकी बहू बेटियाँ का सरेआम अपमान कर दिया जाता है। ये सभी वेदनाएँ किसान की गहरी आँखों में सदा समाई रहती थी। इससे उसका जीवन जी का जंजाल बन जाता है। तो बच्चों, ये थे वे आँखें कविता अब समाप्त हो गई है। धन्यवाद।